Hello everyone, you are welcome to this second video. First video में हमने स्टार्ट की है English grammar बिल्कुल स्टार्टिंग से। This is our second video of learn English grammar. So let's start. Today we are learning use of this and that. This this means यह एंड दैट मीन्स वह। ये कुछ सेंटेंस हैं, अब हम इन्हें बनाना सीखेंगे। कैसे बनाते हैं ऐसे सेंटेंस को? सबसे पहला सेंटेंस है, यह एक घड़ी है। इन सेंटेंस में हमें दिस और दैट का यूज़ करना है, यह और वह के लिए। यह के लिए लगाएंगे दिस और वह के लिए लगाएंगे दैट। सो पहला सेंटेंस है, यह एक घड़ी है। तो हम इसे कैसे बनाएंगे? This is a watch. This means यह, इज मीन्स है, ए मीन्स एक, वॉच मीन्स घड़ी। दिस इज अ वॉच, यह एक घड़ी है। नेक्स्ट सेंटेंस है, वह एक मेज है। तो कैसे बनाएंगे इसे? इसे बनाएंगे that is a table. That means वह, इज मीन्स है, ए मीन्स एक, टेबल मीन्स मेज। That is a table. Next sentence है, यह एक कुर्सी है। तो कैसे बनाएंगे इसे? This is a chair. This means यह, इज मीन्स है, अ मीन्स एक, चेयर मीन्स कुर्सी। इसके बाद आता है, वह एक पंखा है। इसे कैसे बनाएंगे? तो दैट मीन्स वह, इज मीन्स है, ए मीन्स एक, फैन मीन्स पंखा। That is a fan. Next देखते हैं नेगेटिव सेंटेंस। इस टाइप के नेगेटिव सेंटेंस को कैसे बनाते हैं? पहला सेंटेंस देखते हैं, यह एक घड़ी नहीं है। तो इस सेंटेंस को हम कैसे बनाएंगे? इसमें हम नॉट का यूज़ करेंगे नहीं की जगह। तो कैसे बनाएंगे? This is not a watch. This means यह, इज मीन्स है, नॉट मीन्स नहीं, ए मीन्स एक, वॉच मीन्स घड़ी। यह एक घड़ी नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस है, वह एक पंखा नहीं है। तो कैसे बनाएंगे इसे? That is not a fan. That means वह, इज मीन्स है, नॉट मीन्स नहीं, अ मीन्स एक, फैन मीन्स पंखा। That is not a fan. वह एक पंखा नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस है, यह एक कुर्सी नहीं है। इसे कैसे बनाएंगे? This is not a chair. यह एक कुर्सी नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस है, वह एक मेज नहीं है। इसे कैसे बनाएंगे? That is not a table. वह एक मेज नहीं है। अब नेक्स्ट हम सीख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंस। लाइक पहला सेंटेंस है, यह एक अंडा है। इसे हम कैसे बनाएंगे? दिस इज एन एग. हमने इस सेंटेंस में एक ही जगह एन का यूज़ करा है क्योंकि हमारा जो सब्जेक्ट जो एग है वो वॉवेल से शुरू हुआ है। तो जो वर्ड्स वॉवेल से शुरू होंगे उनके आगे हम ए नहीं एन का यूज़ करेंगे।
वॉवेल कौन से होते हैं? ए ई आई ओ यू. अगर कोई भी वर्ड इन वर्ड से शुरू होता है तो उसके आगे हम एन का यूज़ करते हैं। तो सेंटेंस देख लेते हैं। फर्स्ट सेंटेंस था हमारा, यह एक अंडा है, तो इसे हमने कैसे बनाया? This is an egg. This means यह, इज मीन्स है, एन मीन्स एक, एग मीन्स अंडा। नेक्स्ट नेक्स्ट सेंटेंस है, यह एक छाता है, तो इसे कैसे बनाएंगे? That is an umbrella. That means वह, इज मीन्स है, एन अम्ब्रेला वह एक छाता है। इसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है, यह एक सेब है, इसे कैसे बनाएंगे? This is an apple. And last sentence है, वह एक संतरा है, तो इसे भी कैसे बनाएंगे? That is an orange. तो ये थे हमारे इम्पॉर्टेंट सेंटेंस जिनमें हमें ए नहीं एन का यूज़ करना होता है।
जो वर्ड्स वॉवेल से स्टार्ट होंगे उनमें हम एन का यूज़ करते हैं।
इस वीडियो में हमने सीखा दिस और दैट का यूज़। अब आगे की grammar हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे।